हलो दोस्तों अभी सुबह के छे बजे हम खड़े हैं तल्ली ताल जील के किनारे आप देख सकते हैं कि पाने कितनी शान तरीके से बह रहा है और हल्की हल्की ठंड है ये सब होटेल्स और घर हैं जो पहाड के उपर बने हुए हैं कुछ ही समय में सामने से सूर्यों जे होने वाला है बहुत ही अच्छा नजारा है दोस्तो अभी हम जहां है वो कौशानी जिला है उत्राखन में और सामने आप हिमाले की वादिया देख सकते हैं बादल हमसे नीचे हैं और कौशानी को महत्मा गांधी ने भारत का मिनी स्विट्जर लेंड कहे कर पुकारा था बहुत शांत जगे हैं बहुत अच्छा वातावरन है शुद्ध वातावरन बहुत अच्छी जगे हैं अभी आप जो देख रहे हैं वो चाए के बागान हैं कौशानी में चाए के बागान भरपूर मत्रमें हैं और सामने जो द्रश्या आप देख रहे हैं वो हिमाले की वादिया हैं आप देख सकते हैं यहां खेती भी होती है जो यह आपको इस टैप जैसे दिख रहे हैं जो इस्थानिय लोगों को सब्जियां सप्लाई करने में बहुत कारगर सावित होती है अभी हम खड़े हैं भीमताल यहां का नजारा आप देख सकते हैं आखों को बहुत ही सुकून देने वाला और सामने यह खेती यहां हो रही है जो यहां के स्थानिय लोगों तक पहुचाई जाती है अभी आप देख रहे हैं मुक्तेश्वर धाम का नजारा बहुत शानदर जगे हैं काफी गहराई में है और यहां देखकर यह गाना गाने का मन करता है यह हसी वादिया यह खुला आसमा आ गए हम कहा आए मेरी जाए जाए इन बहारों में दिल की कली किल गए दोस्तों अभी हम खड़े हैं मुक्तेश्वर धाम के पास एक वाटर फॉल बहुत ही उचा जल प्रपात है यह और यहां काफी थंडा फानी है काफी सारे लोग यहां इंजॉय कर रहे हैं और आप देख सकते हैं एक दोगी को भी बड़ा मजा आ रहा है यह भी आनंद ले रहा है इस जड़ने का है